यावल तालुका के दही गाफ में बीती राद दो समुदायों के बीच तनाफ पैदा हो गया। फुलस प्रिशासत तुरंथ पहुँचा और इस तिते को नियंतरण में करने की कोशिश की गए। हाला कि कल पूरे दिन गाफ में तनाफ का माहूल बना रहा। तदनुसार कानून विफस्था बनाए रखनी के लिए फैसपूर की प्रभारी साहिक कलेक्टर और अनुविभागी अधिकारी। अरपित चुहान नी दही गाफ में आच फरवरी को शाम साधिस साथ बजे सी अरतालिस घंटे के लिए करफ्यू लगा तिया है। इस संभाद में निर्देश जारी कर दिये हैं करफ्यू अवधी के दुरान किसी को भी घड से बाहर निकलने की अनुमती नहीं होगी। और आविशिक सिवाओं को छोड़कर सभी दुकानी और वानिजिक प्रतिस्थान भी बंद रहेंगी। करफ्यू दंड प्रक्रिया 1903 की धारेक्स चुमालिस के तहत लगाई है। इसे बीच दही गाफ में किसी भी अपरे घडना को रोकने के लिए। पुलिस प्रिशासन ने कड़ इंतिजाम किये हैं और जिला प्रिशासन ने कहा कि गाफ में माहूल अब नियंत्रण में है। जिलगाउं से भीमराफ कोचुरे की रिपोर्ट। त्या मधे पुलिसान नी अत्ता बंदोबस ठेवला है। आणि जे नेम नेले पॉइंट्स आहे तिते सदर का है। अत्ता पूर्ण गावाद शांत्ता आहे। आणि आमचा हा प्रियास रहनात ती पूर्ण गावाद काही तेन निर्मान हूँने। दोने समाज शांतता मधी प्राव। जा दुरुष्टने की शांतता समीधी जो मगरी आईजन मगरी आहे कापना कोडू। ओद्या आमे सग्रे वरिष्ठा सोबत सग्रे डिपार्टमेंट्सी कोडिनेशन करूं। एक शांतता समीधी ची बैठा करूं।